दोस्तो चांद के नीचे निकले हुए इस तारे के बारे में आपने जरूर सुना होगा और हो सकता है आपने इसे अपने आखों से देखा भी हो क्योंकि इस बारे में सभी सोसल मेडिया पे इस टाइम बहुत चर्चा हो रहा है दोस्तो ए नजारा आसमान में फ्राइडे के साम 6 बजे से लेकर 9 बजे के बीच दिखा था लेकिन इसे देखने के बाद कुछ हिंदू समाज के लोग इसे नवरातरिस चोड़ रहे है और कुछ मुस्लिम समाज के लोग इसे रमजान से और ये सारी बाते अपनी जगा पर ठीक हैं लेकिन आप इस बात पर ध्यान दीजे कि मून के नीचे दिखने वाली ए तेज लाइट है क्या क्योंकि जब किसी दूर इस्टार की लाइट मून के आसपस दिखती है तो उस में मिल जाती है और वो दिखाई नहीं देती है लेकिन इस लाइट के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तो चलो देखते हैं आखिरे है क्या देखो मून के नीचे दिखने वाली ए लाइड कोई इस्टार नहीं है बलकि एक पिलैनेट है वीनस और ऐसा तब होता है जब पिर्थवी मून और वीनस आमने सामने आ जाते हैं लेकिन वो एकदम आमने सामने नहीं होते हैं उनमें कुछ डिगरी का डिफरेंस होता है और इसे लूनर ओकल्टन ओफ वीनस कहते हैं और एक प्रोसेस सालों में एक बार होता है वैसे आपने इस बहतरी नजारे को अपने आखों से देखा था या फिर नहीं कॉमेंट में जरूर बताना